सो, दोस्तों मेरे पास है सैमसंग गैलेक्सी A50 और इसके अंदर एक नया अपडेट आया है जो कि है Android 11 का और इसके साथ साथ सैमसंग वन UI जो है वो 3.1 का, यानी कि दोनों अपडेट एक साथ आए हैं। सो, बहुत ही कमाल के फीचर्स फ़ोन के अंदर ऐड हुए हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि ये Android 10 पे चलता है ये वाला फ़ोन। Android 10 का जो फीचर है वो भी लास्ट ईयर आया था और अब Android 11 का अपडेट आ चुका है। सो, ये वीडियो उनके लिए होने वाला है जिनके पास सैमसंग गैलेक्सी A50 है या फिर सैमसंग गैलेक्सी के कोई और फ़ोन A52 या फिर A50s, सो उनके पास भी ये अपडेट आ चुका होगा। सो इसके अंदर बात करने वाला हूँ कि इसके अंदर क्या क्या नए फीचर्स आए हैं, क्या इश्यूज आए हैं, क्या प्रॉब्लम आई है, अगर आपने अभी तक अपडेट नहीं किया है तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वो सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको दिखेंगी। ये एक रॉ वीडियो होगा, बिल्कुल मतलब थोड़ा लंबा वीडियो हो सकता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि सारे मेन फीचर जो आपको इस वीडियो के अंदर बता पाऊँ। काफ़ी अच्छे फीचर आ चुके हैं, फ़ोन की एकदम लुक चेंज हो चुकी है। जैसे कि आप देख सकते हो, मुझे लग रहा है कि मेरे हाथ में अब सैमसंग का कोई फ़ोन नहीं, मेरे हाथ में एक आईफोन है। सो एकदम लुक नई आ चुकी है। और देखो फीचर्स तो बहुत सारे आए हैं because Android का वर्जन ही चेंज हो गया है और इतने फीचर्स आए कि एक वीडियो के अंदर मैं कवर भी नहीं कर पाऊँगा। और अभी मुझे दो तीन दिन हुए चलाते हुए, सो जितने मुझे अभी मालूम चले हैं मेन फीचर्स वो मैं आपको बता रहा हूँ। हो सकता है चलाने के बाद आपको मुझसे ज़्यादा फीचर्स इसके अंदर नज़र आएँ। सो अगर आपको कुछ अच्छे फीचर्स मिलते हैं जो मैं इस वीडियो में नहीं बताता हूँ, उसके लिए आप नीचे कमेंट कर सकते हो कि आपको क्या नया फीचर मिला। सो आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं यहाँ पे कि क्या क्या चीज़ें नई दिखने में आई हैं, उसके बाद फीचर्स की बात करेंगे। सो आप देख सकते हो यहाँ पे कि लुक जो है फ़ोन की पूरी की पूरी वो चेंज हो चुकी है। अब यहाँ पे जो नोटिफिकेशन पैनल है वो एकदम ऐसे बैकग्राउंड उसका ब्लर हो चुका है और एकदम वाइट कलर में आ चुका है। सो ये डिपेंड भी करता है आपके वॉलपेपर के ऊपर, जैसे आप वॉलपेपर चेंज करोगे थोड़ी सी इसकी लुक चेंज हो सकती है। और बात करूं ये Samsung one UI 3.1 की, सो ये काफ़ी फास्ट है। मेरा फ़ोन जो है वो काफ़ी मुझे स्मूथ लगने लग गया है पहले से। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये दो साल पुराना फ़ोन है, दो साल पहले आया था ये मॉडल और अभी भी मतलब ठीक ठाक चलता है। लेकिन ये जो नया अपडेट आया इसके बाद एक नई जान आ गई है फ़ोन के अंदर, लुक भी चेंज हो चुकी है और बहुत सारे नए फीचर भी आ गए हैं और पहले से फ़ोन जो है वो अब थोड़ा सा स्मूथ भी चल रहा है। और जैसे ही आप इसके सारे ऐप्स ओपन करते हो तो भी आपको बैकग्राउंड में ब्लर दिखता है और वॉलपेपर दिखता है। सो इसी तरह से सारी सेटिंग्स चेंज हो चुकी हैं, सारी लुक चेंज हो चुकी है। अब बात करते हैं एक एक करके नए फीचर्स की। सो जो कमाल के फीचर मुझे लग रहे हैं वही मैं मेन मेन हाईलाइट करने वाला हूँ आपके सामने। सो पहला जो फीचर बहुत ही ज़बरदस्त है वो है दोस्तों, लॉक स्क्रीन में आपको अब विजगेट देखने को मिलती है। जी हाँ, जैसे कि लॉक स्क्रीन है तो अगर आप लॉक स्क्रीन को ऑन करते हो और यहाँ पे टाइम पे क्लिक करते हो सो आपको यहाँ पे काफ़ी सारी विजगेट देखने को मिल जाती हैं। सो इसके अंदर आपको ये कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं और आप चाहो तो यहाँ से उनको बंद कर सकते हो या फिर ऑन कर सकते हो। सबसे कमाल का जो ऑप्शन मुझे लगा वो है डिजिटल वेलबींग। सो आप यहाँ पे अपनी स्क्रीन टाइम को नोटिस कर सकते हो कि आप फ़ोन में कितना टाइम बिताते हो, कौन से एप्लीकेशन में कितना टाइम बिताते हो और उस हिसाब से आप अपना डेली रूटीन भी सेट कर सकते हो यहाँ पे। सो ये कमाल का फीचर है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे एक एज पैनल मिल गया है जिसको आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। सो इस तरीके से आपको एक एज पैनल मिल गया है। यहाँ पे कुछ आपके रिसेंट जो आप सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन यूज़ करते हो वो आएंगे और आप चाहो तो इसको एडिट कर सकते हो। आप जोन से ऐप यहाँ पे लगाना चाहते हो या हटाना चाहते हो वो भी कर सकते हो और आप सारे एप्लीकेशंस को भी यहाँ से एक्सेस कर सकते हो और आपको काफ़ी अच्छा स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है और काफ़ी अच्छा एनिमेशन भी आपको देखने को मिलता है यहाँ पे। इसके साथ साथ एक कमाल का फीचर यहाँ पे ये आया है कि अगर आप डबल टैप करते हो अपनी स्क्रीन पे तो आपका फ़ोन जो है वो ऑफ हो जाता है, यानी कि स्क्रीन ऑफ हो जाती है। जैसे कि मैं यहाँ पे डबल टैप करता हूँ तो आप देखो कि स्क्रीन ऑफ हो चुकी है और अगर मुझे स्क्रीन ऑन करनी है तो मैं डबल टैप करता हूँ तो स्क्रीन ऑन भी हो जाती है। सो ये मुझे कमाल का फीचर लगा। सो इस फीचर के बाद आपको बार बार साइड की दबाने की ज़रूरत नहीं है, आप बस डबल टैप करके अपने फ़ोन को लॉक कर सकते हो और डबल टैप करके ही अपने फ़ोन की जो लाइट है उसको ऑन कर सकते हो। उसके बाद आप लॉक स्क्रीन को अनलॉक कर सकते हो। जैसे कि आपको पता है कि फ़ोन को पूरी नई लुक मिल चुकी है। सो जो वॉल्यूम की है वो भी काफ़ी अच्छी लग चुकी है, आपके सामने देख रहे हो एक नया एनिमेशन यहाँ पे आ चुका है एकदम आईफोन की तरह। और आप चाहो तो सारे वॉल्यूम यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो और आपको यहाँ पे एनिमेशन दिख रहा है। इसके साथ साथ एक नया फीचर आपको यहाँ पे मिलता है स्पीच कैप्शन का, जो कि आप देख सकते हो ऊपर की तरफ। यहाँ पे आप इसको अगर टर्न ऑन कर देते हो, सो जैसे मैं इसको यहाँ पे टर्न ऑन कर देता हूँ, सो आप देख सकते हो कि कैप्शन अपीयर होगा आप स्पीच पे। सो इस फीचर का काम क्या है कि जब भी आप कोई वीडियो देख रहे होगे, अगर वो वीडियो इंग्लिश में होगी तो यहाँ पे आपको कैप्शन लिखे आएंगे, चाहे उस वीडियो के अंदर कैप्शन हो या फिर ना हो, चाहे आप वीडियो Instagram पे देख रहे हो, यूट्यूब पे देख रहे हो या फिर कहीं देख रहे हो। सो अभी ये इंग्लिश लैंग्वेज को ही सपोर्ट करता है। अगर आप हिंदी में या किसी अदर लैंग्वेज में वीडियो देखते हो सो वहाँ पे आपके जो कैप्शन है वो ठीक नहीं आते हैं, लेकिन अगर आप इंग्लिश वीडियो देखते हो जैसे कि आप अभी देख सकते हो तो वहाँ पे कैप्शन जो है वो काफ़ी अच्छे आते हैं। सो अगर आप कोई वीडियो देख भी रहे हो तो उसको आप मिनिमाइज भी कर दोगे तो भी आप देखोगे कि कैप्शन जो है वो आपके स्क्रीन पे आपको दिखते रहेंगे। सो वीडियो जो है वो अभी मिनिमाइज हो रखा है और कैप्शन जो है आप देख सकते हो कि वो चल रहे हैं। और जल्दी हमें आने वाले टाइम में इसमें और भी ज़्यादा लैंग्वेजेस का सपोर्ट देखने को मिल सकता है। इसके साथ साथ आपको एक कमाल का फीचर मिलता है जिसको बोलते हैं कॉल बैकग्राउंड। अब आप अपनी कॉल स्क्रीन में बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो, आप चाहो तो अपनी फोटो यहाँ पे लगा सकते हो, यानी कि आप अपने कॉल बैकग्राउंड के अंदर अपनी फोटो भी लगा सकते हो। सो ये भी एक नया और कमाल का फीचर है जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। इसके साथ साथ अगर आप अपनी फ़ोटो को एडिट करते हो इस फ़ोन से, सो अगर आप उस फोटो को सेव भी कर देते हो एडिट करने के बाद, और अगर आपको वो पसंद नहीं आती है तो आप उसको वापस कर सकते हो जैसे कि ओरिजिनल फोटो थी। सो ये भी एक कमाल का फीचर है। अगर आप अपनी फोटो को एडिट करते हो, आपको पसंद नहीं आती है, तो आप एक क्लिक में रिवर्ट से उसको वापस ओरिजिनल की तरह बना सकते हो, चाहे आप दो दिन बाद करो या चार दिन बाद करो। इसके साथ साथ एक और नया फीचर आया है, अगर आप सेटिंग्स के अंदर कुछ सर्च करते हो तो यहाँ पे आपको सर्च के सजेशन मिलते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो हैशटैग से। अगर आप कोई भी चीज़ यहाँ पे टाइप करके सर्च करने की कोशिश करते हो तो नेक्स्ट टाइम वो आपको उससे रिलेटेड सजेशन नीचे दे देता है। इसके साथ साथ सेफ्टी को लेकर के भी एक कमाल का फीचर है। अगर आप किसी एप्लीकेशन को लोकेशन का एक्सेस देते हो तो यहाँ पे आपको तीन फीचर मिलते हैं, या तो आप उसको डिनाई कर सकते हो या फिर आप उसको अलाउ कर सकते हो ओनली यूजिंग जब आप ऐप यूज़ कर रहे हो उस टाइम के लिए, या फिर आप इसको आस्क एवरी टाइम कर सकते हो, यानी कि जब भी ये एप्लीकेशन आपकी लोकेशन यूज़ करेगा तो सबसे पहले आपसे पूछेगा। सो आपकी सेफ्टी और प्राइवेसी को लेकर के ये एक कमाल का फीचर है Android 11 के अंदर, जिसका कि मुझे लगता है कि काफ़ी लोग यूज़ करेंगे। इसके अलावा एक और बहुत अच्छा फीचर मुझे लगा जो कि आपको मिलता है नोटिफिकेशन के पॉपअप स्टाइल को चेंज करने का। सो बेसिकली इस फीचर का नाम है एज लाइटिंग स्टाइल। सो जब भी आपको नोटिफिकेशन मिलती है तो आप इसको डिटेल पे भी कर सकते हो या फिर ब्रीफ पे कर सकते हो। अगर आप ब्रीफ पे करते हो तो आपको एनिमेशन कमाल का मिलता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आपको मैसेज आता है या कोई नोटिफिकेशन आती है तो इस तरीके का एनिमेशन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको चार पांच एनिमेशन के ऑप्शन मिल जाते हैं। सो जब भी कोई मैसेज आता है तो इस तरीके की एनिमेशन आपको देखने को मिल जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो और इसके सेटिंग्स को आप अपनी तरह से कस्टमाइज कर सकते हो। सो ये वाला फीचर भी मुझे काफ़ी पसंद आया। इसके साथ साथ आपको स्प्लिट व्यू फीचर भी मिलता है। अगर आप चाहो तो स्क्रीन पे एक साथ दो स्क्रीन यूज़ कर सकते हो, यानी कि अगर आप चाहो तो इसको पॉपअप की तरह भी यूज़ कर सकते हो या फिर स्प्लिट स्क्रीन की तरह भी यूज़ कर सकते हो। इसके साथ साथ बात करूं अगर कुछ फीचर्स की जिनका नाम चेंज हो गया या फिर उनको हटा दिया गया है। सो यहाँ पे जो आपको ब्लू लाइट फिल्टर मिलता था उसका नाम अब चेंज करके आई कंफर्ट शील्ड कर दिया गया है और इसकी जो परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर कर दी गई है। इसके साथ साथ आपको जो स्मार्ट व्यू का ऑप्शन मिलता था किसी टीवी से या किसी स्क्रीन से कनेक्ट करने का, अब वो आप यहाँ से नहीं कर पाएंगे। उसके लिए आपको गूगल होम की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। इसके अलावा आप वाईफाई डायरेक्ट का इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। वाईफाई डायरेक्ट की जो फीचर था वो इस फोन के अंदर से हटा लिया गया, लेकिन उसके बदले में आपको यहाँ पे नियर बाय शेयर करके एक ऑप्शन मिलता है। इसको ऑन करके आप किसी से डाटा शेयरिंग कर सकते हो। इसके साथ साथ बात करूं अगर कैमरा की, तो कैमरा के अंदर कोई नया फीचर तो फिलहाल नहीं आया है, लेकिन मुझे पर्सनली लगा है कि कैमरा की जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ी अच्छी हुई है। जो फोटो क्वालिटी है, जो वीडियो क्वालिटी है वो थोड़ी सी इंप्रूव हुई है। सो अभी तक जितने भी मेजर चेंजेस थे वो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर कवर कर दिए हैं। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा कोई नया फीचर ऐसा आया है जो मैंने मिस कर दिया तो नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बता देना। सो बात करूं अपडेट करने के बाद में कोई फ़ोन में इशू तो नहीं आया। सो फ़ोन में कोई भी इशू नहीं आया, एकदम स्टेबल अपडेट है। बस अपडेट आपको अच्छे से करना है, एक बार में वन फ्लो में आप अपडेट कर लें और अपडेट करते वक्त लगभग आधा घंटा या पौना घंटा लग सकता है। सो उस टाइम पे फ़ोन को बिल्कुल साइड पे रख दें। डेढ़ से दो जीबी का अपडेट है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अच्छे इंटरनेट कनेक्शन पे ही अपडेट करें। और अपडेट करने के बाद कोई भी इशू नहीं आ रहा है फ़ोन के अंदर। हाँ, बस मुझे लग रहा है कि जो इसकी फास्ट चार्जिंग है वो ठीक से काम नहीं कर रही है और काफ़ी टाइम ले रहा है फ़ोन चार्ज होने में जब से मैंने इसको अपडेट किया है। इसके अलावा मुझे अभी तक कोई भी इशू इसमें देखने को नहीं मिला है। सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। अगर आपका कोई सवाल है सैमसंग गैलेक्सी A50 से रिलेटेड, इसके अपडेट से रिलेटेड, तो आप मुझे Instagram पे फॉलो करके पूछ सकते हो, वहाँ पे मैं आपका आंसर कर दूंगा। और जो भी कोई नया और फीचर मिलता है या कोई प्रॉब्लम आती है तो वहाँ पर मैं Instagram पे ही शेयर कर दूंगा। सो Instagram पे फॉलो करना मत भूलना।